आक्सिजन है तो जिन्दगी है ये पता सबको बहुत पहले से है लेकिन इसकी एहमियत इन दिनों पता चली है जब कोरोना में आक्सिजन की कमी से लोगों की जान गई है ये वक्त होता है एक दूसरे की मदद करने का बट हर जगह कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ऐसे मौके का फायदा उठाते हैं आज मैं बात करूँगा एंबुलेंस के किराय की इन दिनों एंबुलेंस के इतने चार्जेस बढ़ गए हैं कि एक आम आदमें ये भी एफॉर्ड नहीं कर सकता अब मैं दो एंबूलेंस के किराय बताता हूँ जो इन दिनों चार्ज किया गया है एक एंबूलेंस गुरूगराम से लुधियाना गया और इसके लिए एक लाख बीस हजार चार्ज किया गया दूसरा एक्जामपल एक एम्बूलेंस दिल्ली के मुनीरका से बसंद बिहार गया और इसके लिए एम्बूलेंस वाले ने 15,000 चार्ज किये मात्र 2 किलोमीटर के लिए 15,000 सोचिये जरा इसलिए इस loot से बचने के लिए दिली सरकार ने ambulances के लिए एक fixed charge कर दिया है Charge ambulance के type पे रखा गया है पहला है PTA ambulance मतलब patient transport ambulance इसका किराया प्रती 10 km पंदरासो रुपे रखा गया है मतलब अगर दूरी 10 km है तो आपको बस पंदरासो देने होंगे दूसरा है BLS ambulance मतलब basic life support ambulance इसका किराया प्रती 10 km 2,000 रखा गया है तीसरा है ALS ambulance मतलब advanced life support ambulance इस ambulance का किराया प्रती 10 km 4,000 तह किया गया है मतलब 10 km जाते हैं तो आपको 4,000 देना होगा ये थोड़ा सा महंगा ज़रूर लग रहा होगा क्योंकि इसकी facilities advance है इसकी floor height ground से 695 mm होती है जिसमें foldable stretcher easily load हो सके entry exit easy हो पाता है और इसमें 270 degree door opening है with self locking BLS ambulance में दो emergency medical technicians होते हैं वहीं ALS में दो technician के साथ एक paramedic भी होते हैं BLS ambulance में needles या किसी और device का use नहीं किया जाता वहीं ALS में injection भी लगाया जाता है और medicine भी दी जाती है ALS में basic treatment दी जाती है जबकि BLS ambulance में basic treatment नहीं दी जाती ALS ambulance में airway equipment होते हैं cardiac life support, cardiac monitors और glucose testing device भी होते हैं जबकि BLS में ऐसा कुछ नहीं होता इन तीन ambulance के अलावा Mortuary ambulance, Neonatal ambulance और air ambulance भी होते हैं Mortuary ambulance में dead body carry किया जाता है और इसके लिए भी अपनी मन मर्जी के पैसे मांगे जाते हैं Neonatal ambulance एक rapid action medical specialist team द्वारा operate किया जाता है जो premature infants को mother hospital में transport किया जाता है Air ambulance एक special outfitted helicopter या fixed wing aircraft होते हैं तो किराया इसी हिसाब से दीजिएगा और अगर कोई जादा किराया मांगता है तो उसकी आप complaint भी कर सकते हैं तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे like करें और अब आप हमारे official website www.infohuff4.com से भी जुड सकते हैं